नमस्कार, बालाजी इसोलेटर्स के इंफॉर्मिटिव वीडियो में आपका स्वागत है। हम इस वीडियो मोटर ओपरेटेड आइसोलेटर और मैनूल ओपरेटेड आइसोलेटर इनके बारे में देखने की कोशिश करेंगे। पहला मुद्धा हैं मोटर आइसोलेटर और मैनूल आइसोलेटर क्या है? हालां कि इन दो फ्रकार के isolators में functionality और operation के मामने में अलग-अलग है Motorized Isolator और Manual Isolator दोनों विद्योत उपकरण हैं जिनका उप्योग isolation of electrical circuits किया जाता है आए दो off-load isolator disconnectors के बीच महत्वपूर्ण अंतरों पर एक नजर डाले बढ़ते हैं आगे और देखते हैं इनके construction के बारे में Motorized Isolator Disconnector Motorized Isolator में एक integrated motor होती है जो automatic operation को गती देती है इस isolator को manual रूप से भी स्वचालित नियंतरन प्रणाली के माध्यम से संचालित किया जा सकता है Motor ये quick and efficient switching करके विद्यूत circuit off या on करती है Manual Isolator Disconnector जैसा की नाम से पता चलता है Manual Isolator को manual operation की आवश्यक्ता होती है इसमें आमतोर पर विद्यूत circuit को खोलने या बंद करने के लिए handle को घुमाना या lever को संचालित करना शामिल होता है अब देखते हैं अगला मुद्दा Internal Motor के साथ, Motorized Isolator, Remote Operation की सुविधा प्रदान करता है इसे Control Room से नियंत्रित किया जा सकता है जिससे अधिक सुरक्षा मिलती है क्योंकि operator switching या isolation के दोरान विद्यूत circuit से एक सुरक्षत दूरी बनाए रख सकते हैं ये सुविधा उच्च जोखिम वाले वातावरण में विशेश रूप से उप्योगी है Manual Isolator ये Manual नियंत्रन पर निर्भर करता है जिसका आर्थ है कि operatorों को device को physically operate करना होता है Manual Isolator के साथ remote operation संभव नहीं है Let's see the next point Motorized Isolator Disconnector ये अक्सर interlocking तंत्र जैसी अतरिक्ट सुरक्षा सुविधाओं से सुसजज़त होते हैं जो unauthorized operation और circuit के आकस्मिक बंध होने से रोकते हैं ये सुविधाएं सुरक्षा बढ़ाती हैं और विद्युत दुरघटनाओं को रोकने में मदद करती हैं Manual Isolator Disconnector Manual Isolator Disconnector में operation के दौरान operator के ग्यान और साफधानी पर निर्भर करता है Easy Maintenance Manual Isolators को उनके सरल डिजाइन के कारण maintenance आसान है Motor चालित Isolators की तुलना में उन्हें कम maintenance checks and repairs की आवश्यक्ता होती है हमारे माइंड में हमेशा ये सवाल आता है कि How to Choice Between Motorized and Manual Isolator? Motorized Isolator और Manual Isolator के बीच का चुनाव उप्योग करता की विशिष्ट आवशक्ताओं और प्राथमिक्ताओं पर निर्भर करता है जबकि Motor चालित Isolator Extra Benefit सो विधाएं प्रदान करते है Manual Isolator प्रभावी, विश्वस्निया और Easy Operation करने के लिए आसान होते है जब हम प्राइस के बात करते हैं तो Motorized Isolator की कीमत ये Manual Isolator से ज्यादा होती है Normally Motorized Isolator ये सब स्टेशन में लगाए जाते है और Manual Isolator ये Distribution Line और Industrial Use के लिए लगाए जाते है इस विडियो में हमने देखा की Manual और Motorized Isolators की कौन सी विशेशता होती है हमने इस विडियो में Motor Operated Boxes के बारे में देखने की कोशिश की है Isolator के संबंधी हर एक एसपेक्ट पे हमने विडियो बनाए है कृपिया उनको ज़रूर देखिए आप जानते हैं कंपनी के बारे में Balaji Engineers Isolators Private Limited ये Isolators के एक Leading Manufacturers है Balaji Engineers Isolators Private Limited 2004 से Power Solutions के बिजनिस में है कंपनी ये MIDC शिरोली कोलहापूर महाराश्टर में स्थित है और इसमें सभी Testing Facilities के साथ पूरी तरह से High End Machinery सेटप के साथ स्थित है High Quality Isolators जिनहें ERDA और CPRI Lab द्वारा प्रमानित किया गया है Balaji Engineers ये Isolators के साथ इसके Motor Drive Operation Boxes के भी Manufacturers है Balaji Isolators Make Operation Boxes ये Switch Yard Maintenance के भी उप्योग में आते है आप हमारे Isolators और Operation Boxes के Inquiry के लिए हमारी Marketing Team को Contact कर सकते है हमारा Contact Number है 9822373222 इस वीडियो में बस इतना ही मिलते हैं एक नए वीडियो में नए सबजेक्ट के साथ तब तक धन्यवाद